हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर नीलम आपका अपने चैनल स्टडी एंड रिसर्च में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम स्टडी करने जा रहे हैं शिवाजी एवं मराठा साम्राज्य के विषय में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, और ये पार्ट थ्री है। अगर पिछले पार्ट आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर प्रैक्टिस सेट बी के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है और लिंक दिए गए हैं, लिंक के माध्यम से आप सारे वीडियोस देख सकते हैं। इस तरह का वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो जब भी अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आसानी से आपको मिल सके। इसके अलावा फ्रेंड्स, जो ऐड आते हैं वीडियोस पे, आप लोगों से रिक्वेस्ट है उसे स्किप मत किया करिए। चलिए अपनी स्टडी पे चलते हैं। तो सिक्सटी तक हमने क्वेश्चन सॉल्व कर लिए थे कल। सिक्सटी वन क्वेश्चन, शिवाजी के निम्नलिखित उत्तराधिकारियों में से किसे औरंगजेब ने ईमानदार की उपाधि दी? तो ईमानदार की उपाधि दी थी ताराबाई को। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व किसके हाथों में था? तो ये नेतृत्व था ताराबाई के हाथों में। Option D is correct. Shivaji ने किस दर से भू राजस्व वसूल किया? तो जो भू राजस्व की वसूली हुई है उपज का दो बटे पांचवा भाग। ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। राजा राम की धर्मपत्नी और शिवाजी द्वितीय की माता का क्या नाम था? तो ताराबाई था। Option D is correct. Shivaji की घुड़सवार सेना में सबसे नीचे की श्रेणी का अधिकारी कौन था? तो सबसे नीचे की जो श्रेणी में आता था वह कहलाता था हवलदार। Option A is correct. कृषि उत्पादन में भू राजस्व के रूप में राज्य का हिस्सा शिवाजी की भूमि कर व्यवस्था में कितना था? तो ये था 40 प्रतिशत के लगभग। Option D is correct. Maratha सेना में बारगीर क्या था? तो ये घुड़सवार को कहा जाता था बारगीर। Option C is correct. निम्नलिखित में से किसके अधीन मराठा घुड़सवार सेना की 25 घुड़सवारों वाली सबसे छोटी इकाई थी? तो हवलदार। आ, फिर से एक बार क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। निम्न में से किसके अधीन मराठा घुड़सवार सेना की 25 घुड़सवारों वाली सबसे छोटी इकाई थी? तो हवलदार। Option B is correct. Panipat का तीसरा युद्ध 1761 में किन पक्षों के बीच हुआ? तो ये पक्ष थे अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच। Option C is correct.
शिवाजी की शाही अश्व सेना को क्या कहते थे? तो इसे कहा जाता था Bargir. Option B is correct. Panipat के तीसरे युद्ध में निम्न में से किसने मराठा को हराया था? तो अफगानों ने मराठों को हराया था। Option A is correct. Panipat का तीसरा युद्ध लड़ा गया था, तो ये लड़ा गया था मराठा और अहमद शाह अब्दाली के बीच। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। पानीपत के तीसरे युद्ध में मराठों को पराजित किया था, तो मराठों को जो पराजित किया था वह था Afghan. Option B is correct. Panipat के तृतीय युद्ध में मराठों को पराजित किया, तो अफगानों ने, अफगानों ने ही पराजित किया था। Option D is correct. Panipat का तीसरा युद्ध लड़ा गया था वर्ष, तो कौन से वर्ष लड़ा गया था? तो ये वर्ष था 1761। Option B is correct. 1761 में पानीपत का युद्ध किसके बीच हुआ? तो ये हुआ था अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच। Option A is correct. Panipat के तृतीय युद्ध में मराठों की ओर से लड़ते हुए मरने वाला मुसलमान सेना नायक था, तो ये जो सेना नायक था वह था Ibrahim Gardi. Option B is correct. Maratha तोपखाने का मुख्य व्यवस्थापक थे, तो इब्राहिम खां गर्दी मराठा तोपों के मुख्य व्यवस्थापक, व्यवस्था करने वाले थे। अहमद शाह अब्दाली के भारत पर आक्रमण और पानीपत की तृतीय लड़ाई लड़ने का तात्कालिक कारण था, तो तात्कालिक जो कारण बना था वह था वह मराठों द्वारा लाहौर से अपने वाइसराय तैमूर शाह को के निष्कासन का बदला लेना चाहता था। जिस शासक के शासनकाल में पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ उसका नाम था Balaji Bajirao. Option C is correct. दो मोती विलीन हो गए, 22 सोने की मोहरें लुप्त हो गई और चांदी एवं तांबे की तो रुई गढ़ना ही रुई गणना ही नहीं की जा सकती। यह 18वीं शताब्दी के द्वितीयार्ध के युद्ध में एक भारतीय शक्ति के पराभव का कूट संदेश था। यह भारतीय शक्ति थी, तो ये भारतीय शक्ति थी Peshwa. Option B is correct.
मराठों के विरुद्ध अहमद शाह अब्दाली के समर्थन देने के लिए शाह सुजा शाह शुजाउद्दौला शुजाउद्दौला ने केवल इसलिए प्रेरित हुआ क्योंकि, फिर से एक बार देख लेते हैं, मराठों के विरुद्ध अहमद शाह अब्दाली को समर्थन देने के लिए शुजाउद्दौला केवल इसीलिए प्रेरित हुआ क्योंकि वह स्वयं के राज्य को सुरक्षित रखना चाहता था। निम्नलिखित में से कौन मराठा पैदल सेना के सबसे निचले दर्जे पर था? तो पैदल सेना की बात कर रहा है तो नायक, ऑप्शन ए इज़ करेक्ट. एक इतिहासकार ने पानीपत की तृतीय लड़ाई को स्वयं देखा, वह कौन था? यह था Kashi Raj Pandit, option B is correct. वह कौन सा मराठा सरदार था जिसे अली वर्दी खां ने उड़ीसा के एक भाग का राजस्व प्रदान किया था? तो Raghuji Bhosle, option A is correct. Shivaji की पैदल सेना में सबसे नीचे की श्रेणी का अधिकारी कौन था? तो पैदल सेना की बात कर रहे हैं, ये ध्यान रखिएगा, तो नायक। मराठों के उत्कर्ष का निम्न में से कौन सा कारण नहीं है? तो जो कारण नहीं बना था वह था राजनैतिक जागृति। बाकी सभी कारण थे धार्मिक चेतना, भौगोलिक सुरक्षा, उच्च नेतृत्व शक्ति। सत्रह सौ इक्यावन में बंगाल के नवाब ने उड़ीसा का अधिकार किसको हस्तांतरित किया? तो मराठों को हस्तांतरित किया, ऑप्शन सी इज करेक्ट. किसने कहा था हमें इस जर्जर वृक्ष के तने पर आक्रमण करना चाहिए, शाखाएँ तो स्वयं ही गिर जाएगी? तो ऐसा कथन देने वाले, स्टेटमेंट देने वाले थे ऑप्शन बी बाजीराव प्रथम पेशवा ने मुगल साम्राज्य के लिए। मराठों के उदय के लिए निम्नलिखित कारणों में से कौन सा एक उत्तरदायी नहीं है? मतलब किस कारण से इनका उत्तर, उदय हुआ था और दायित्व नहीं है? तो जो नहीं है उसी का चुनाव करना है, तो हो जाएगा इसमें ऑप्शन सी महाराष्ट्र से मुगल दरबार एवं सत्ता के केंद्र दिल्ली की दूरी। ये कारण नहीं है, बाकी सभी उत्कर्ष के कारण थे। महाराष्ट्र की सामाजिक धार्मिक विशेषताएं, महाराष्ट्र के लोगों में व्याप्त सामाजिक चेतना, कुतुबशाही शासकों द्वारा मराठा सरदारों को प्रदत्त प्रश्रय। तो ये सभी कारण थे जो उत्तरदायी नहीं था, वो हो जाएगा ऑप्शन सी। तो फ्रेंड्स यहीं तक रहने देते हैं। आज हमने फिर से थर्टी क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं। तो इस तरह का वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो जब भी अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आसानी से आपको मिल सके। तो ये हैं वीडियोस जो मैं आपको देती हूँ। मैं आपको इसका प्लेलिस्ट दिखा देती हूँ, आप अपने से भी प्लेलिस्ट इसका देख सकते हैं। यहाँ पे ये प्लेलिस्ट बने हुए हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे तो वहाँ पे प्लेलिस्ट और उसके लिंक दिए गए हैं। लिंक के माध्यम से आप इन सभी वीडियोस को देख सकते हैं। इस तरह का वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो okay friends, take care and bye bye.